हेलो स्टूडेंट्स, हमारा टॉपिक चल रहा है आवृतबीजी पौधों में जनन, रिप्रोडक्शन इन एंजियोस्पर्मिक प्लांट, और हमारा जो टॉपिक है लगभग कंप्लीट होने वाला है। हमने पिछले टॉपिक में डाइकोट या द्विबीजपत्री भ्रूण किस प्रकार से डेवलप होता है, किस प्रकार उसके अंदर बीज पत्र बनते हैं, वो संरचना हमने समझी और वो संरचना हम इस डायग्राम के थ्रू पूरा समझ चुके हैं किस प्रकार द्विबीजपत्री भ्रूण का विकास होता है, द्विबीजपत्री भ्रूण किस प्रकार से डेवलप होता है, उसके अंदर एंडोस्पर्म या भ्रूण पोष किस प्रकार से पोषण में सहायता देता है और वो एक द्विबीजपत्री भ्रूण को विकसित करता है। आज हम पढ़ेंगे एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री दोनों के भ्रूण में क्या-क्या अंतर पाया जाता है, या हम एक बीजपत्री जो डायग्राम दिखाई दे रहा है आपको सामने, उस भ्रूण के अंदर ऐसी कौन-कौन सी विशेषताएं पाई जाती है जो उसको द्विबीजपत्री से अलग करती है। तो लगभग दोनों का जो डेवलपमेंट है, दोनों का जो भ्रूण का विकास है, दोनों का लगभग एक जैसा ही होता है। अंतर क्या आता है, हमने स्ट्रक्चर देखी थी भी किस प्रकार एक द्विबीजपत्री भ्रूण जो होता है वो अपने आप को यहाँ पे एक heart shape, heart shape structure में डेवलप करता है, जिसके द्वारा ये दो बीज पत्र या कोटिलेडन इससे बनते हैं, कोटिलेडन बनते हैं, बीज पत्र बनते हैं, और वो दोनों बीज पत्र अपने आप को विकसित कर लेते हैं, जिसके ऊपर क्या बन जाता है, परांकुर, या इसको बोलते हैं प्लूम्यूल। और जो भाग सस्पेंसर सेल या जो निलंबक कोशिकाओं के पास रहता है वो क्या बनाता है, मूलांकुर या रेडी, रेडिसेल बनाता है। यहाँ पर अंतर क्या होता है, डाइकोट और मोनोकोट, द्विबीजपत्री से एक बीजपत्री भ्रूण की संरचना का जो डेवलपमेंट है लगभग एक जैसा होता है, लेकिन वहाँ पर बीज पत्र जो है वो एक ही बनता है एक बीजपत्री के अंदर, और वो अपने आप को थोड़ा सा भ्रूणीय अक्ष से थोड़ा सा वर्टिकल हो जाता है। उस एक बीजपत्री भ्रूण में पाए जाने वाले कोटिलेडन को, बीज पत्र को हम बोलते हैं स्कुल्टम। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे हम क्या बोलते हैं, स्कुल्टम, जो अपने आप को इस प्रकार से विकसित कर लेता है। और दूसरा भाग जो एंडोस्पर्म है, जो भ्रूण पोष है, वो एक बीजपत्री पौधों में पूरी तरह से खत्म नहीं होता, या अपने आप को जब भ्रूण विकसित हो रहा होता है तो उसके पोषण में पूरा योगदान उसका नहीं हो पाता, उसमें से कुछ भ्रूण पोष का भाग बचा रह जाता है, तो वो एंडोस्पर्म भी वहाँ पर दिखाई देता है। उसके साथ साथ उसके चारों ओर जो पाया जाने वाले इंटेग्यूमेंट्स हैं, अध्यावरण है वो बदल जाते हैं बीज आवरण में, बाह्य बीज आवरण और आंतरिक बीज आवरण में। हम डिटेल में पढ़ेंगे इसके में क्या क्या बदलता है, कैसे बदलता है। और उसमें एक स्ट्रक्चर दिखाई देती है एलुरेन लेयर, एक जो संरचना होती है वो कुछ विशेष टाइप के पार्टिकल्स होते हैं स्टार्च के, उन्हें हम क्या बोलते हैं, एल्यूरोन परत कहते हैं। अब सोचने वाली बात यह है कि उसमें बीज पत्थर केवल एक ही होता है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, एक बीजपत्री या मोनोकोट, जो अपने आप को क्या कर लेता है, भ्रूणीय अक्ष से थोड़ा सा उसकी संरचना अलग हो जाती है, उसको हम बोलते हैं स्कोल्टम। अब स्कोल्टम का कुछ भाग जो होता है उसमें जो बीज पत्थर है, बीज पत्थर के कुछ भाग जो होते हैं वो प्रांकुर चोल पाया जाता है और उसी का कुछ भाग जुड़कर क्या बनाता है, मूलांकुर चोल। उन प्रांकुर चोल के भाग को, जो मूलांकुर चोल है, प्रांकुर चोल और मूलांकुर चोल के अंदर की संरचना जो होती है उसके अंदर पाया जाता है प्रांकुर और मूलांकुर। प्रा-, प्रांकुर या मूलांकुर उसको प्लूमुल रेडिसल बोलते हैं। प्रांकुर के द्वारा क्या बनता है, शूट सिस्टम, या हम इसको बोलते हैं प्ररोह तंत्र, जिससे क्या बनते हैं, लीव्स और उसकी ब्रांचेस और स्टेम, पत्तियां, शाखाएं और तने का भाग बनता है। जबकि मूलांकुर चोल या मूलांकुर से क्या बनता है, मूल तंत्र, या हम इसको बोलते हैं रूट सिस्टम। रूट सिस्टम या मूल तंत्र से जड़ों का निर्माण होता है, उसके ऊपर के भाग को हम क्या बोलते हैं, जो उसके सुरक्षा प्रदान करता है, इसको हम बोलते हैं मूलांकुर चोल। और उसको ही उससे क्या बनता है, रूट कैप, जिसको हम मूल गोप क्षेत्र बोलते हैं, जो उसके क्या करता है, वृद्धि करती हुई जड़ों को क्या करता है, वो प्रोटेक्शन देने में मदद करता है। तो पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है वो उससे डिफरेंट है डाइकोट से, जिसके अंदर अलग-अलग जो स्ट्रक्चर है उसमें स्कोल्टम पाया जाता है, सिलोपोटाइल उसके ऊपर का भाग जो शूट अपेक्स या प्रांकुर को मदद करेगा उसे हम सिलोपोटाइल बोलेंगे, और जो प्रांग मूलांकुर को जो सुरक्षा प्रदान करेगा उसे हम क्या बोलेंगे, सिलोराइजा या मूलांकुर चोल। तो ये एक टिपिकल डाइकोट, डाइकोट की एम्ब्रियो की स्ट्रक्चर है और ये मोनोकोट एम्ब्रियो की स्ट्रक्चर है। अब देखो होता क्या है, जो संरचनाएं हैं, जो, अ, ओव्यूल में पाई जाने वाली संरचनाएं हैं, ओव्यूल के अंदर क्या-क्या पाया जाता है, उसमें पाए जाते हैं इंटेग्यूमेंट्स, या हम बोलते हैं अध्यावरण, फिर पाया जाता है nucellus, बीजांडकाय, फिर पाया जाता है इसमें चलाजा, जिसे हम बोलते हैं नी भाग, पहला भाग, दूसरा, थर्ड, फोर्थ। फोर्थ जो होगा इसमें पाए जाते हैं एक्सेल, सहायक कोशिकाएं, सिनर्जाइट्स। फिर होता है एंटीपोडल सेल, प्रतिमुखी कोशिकाएं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, प्रतिमुखी कोशिकाएं, एंटीपोडल सेल्स। और इसमें पाया जाता है माइक्रोपाइल, बीजांड द्वार, और ओव्यूल, ओव्यूल के अंदर स्ट्रक्चर पाई जाती है। और लास्ट की बात करें हम ओव्यूल, उसका पूरा स्ट्रक्चर जो है वो ओव्यूल जिसको हम बोलते हैं। अब होता क्या है, इंटेग्यूमेंट्स जो होते हैं, जो ओव्यूल की स्ट्रक्चर है, ओव्यूल बदलते हैं सीड में। पूरा ओव्यूल जो होता है किसमें बदल जाता है, सीड में, बीज में बदल जाता है। बीज जो ओव्यूल के इंटेग्यूमेंट्स हैं वो सीड कोट बनाते हैं, या इसको बोलते हैं बीजावरण, जिसमें आउटर जो होता है और इनर, आउटर को हम बोलते हैं टेस्टा और इनर को हम बोलते हैं टैगमैन। आउटर को टेस्टा और इनर को टैगमैन बोलते हैं। nucellus बीजांड काय जो होता है वो उसके साथ जुड़ा रहता है, चलाजा भी उसके साथ जुड़ा रहता है, बीज का ऊपरी निचली भाग बनाता है। एग सेल, एग सेल क्या बनाती है, एम्ब्रियो या भ्रूण में बदल जाती है। सिनर्जाइट्स डीजनरेट हो जाती है, नष्ट हो जाती है। एंटीपोडल सेल डीजनरेट हो जाती है, ये भी नष्ट हो जाती है। माइक्रोपाइल जो होता है वो बीजांड द्वार जो होता है वो फिर बीज के अंकुरण में पानी को ऑब्जॉर्ब करने के लिए, पानी को उस अंकुरण के द्वारा भ्रूण को डेवलप करने के लिए, या अंकुरित के समय उस बीज के अंकुरण के समय माइक्रोपाइल जो होगा उससे जल जो होगा या पानी की नमी जो होगी वो उसके द्वारा उसके अंदर प्रवेश करेगी। तो ये पूरा का पूरा जो ओव्यूल है और ओव-, ओव्यूल में स्थित होती है, ओव्यूल ओवरी में स्थित होता है और पूरी ओवरी जो होती है वो बदल जाती है फ्रूट में या फल में। इस तरह से हमारा जो पूरा का पूरा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो इस, इस ऑर्गन में अपने आप को डेवलप करता है। और ये एक टिपिकल स्ट्रक्चर है या प्रारूपिक स्ट्रक्चर है डाइकोट और मोनोकोट जो है सीड और एम्ब्रियो के डेवलपमेंट की। अब इसके अंदर क्या होता है, आगे जाकर कुछ प्लांट में, कुछ प्लांट में जो भ्रूण पोष है, जो भ्रूण पोष के केंद्र किसको बोलते हैं, एंडोस्पर्म बोलते हैं, जो अपने आप को डेवलप करता है, विकसित हो रहे भ्रूण को पोषण प्रदान करता है। अब कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं या कुछ एंडो पौधों में एंडोस्पर्म ऐसे होते हैं जो बीज के साथ जुड़े रहते हैं, पूरी तरह से वो डीजनरेट नहीं होते या अपने आप को ख़त्म नहीं करते सीड के या एम्ब्रियो के डेवलप होने पर, ऐसे सीड को हम बोलते हैं एंडोस्पर्मिक सीड। उसे हम क्या बोलते हैं? एंडोस्पर्मिक सीड या एंडोस्पर्मिक बीज बोलते हैं। और ऐसे बीज जिसके अंदर पूरा का पूरा एंडोस्पर्म नष्ट हो जाता है, ऐसे बीजों को हम बोलते हैं नॉन एंडोस्पर्मिक सीड। तो हम उसको डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, what is endospermic seed and what is non endospermic seed, उनका डेवलपमेंट किस प्रकार से होता है, किस प्रकार वो बन, उसमें डिफरेंस क्या होता है। तो आज के लिए इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो में हम आवृत बीजियों में पाए जाने वाले एंडोस्पर्मिक सीड और नॉन एंडोस्पर्मिक सीड में पढ़ेंगे, और उसके बाद यहाँ पर हम कुछ जनन की और विधियाँ पढ़ेंगे जो आवृत बीजियों के अंदर विशेष रूप से पाई जाती है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।